Hi everyone, welcome back to my channel Beautymania with Ritu. तो आज के इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ makeup product, worst makeup product जो मुझे बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगे और मैं भी आ, मैं अपना सजेशन दे रही हूँ, ये मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आए। मे भी आप लोगों को शायद अच्छे लगे, लेकिन मुझे ये प्रोडक्ट्स बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगे। तो आज का ये वीडियो इसी पर है। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। इसमें जो भी मेकअप प्रोडक्ट्स मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी वो मेरा अपना ओपिनियन है कि मुझे वो ख़ुद को ही पसंद नहीं आए। मे भी कुछ लोगों को अच्छे लगते होंगे, लेकिन मुझे ये बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगे। मैंने इन प्रोडक्ट्स के रिव्यू भी किए हैं, उसमें मैंने बताया कि कौन सा प्रोडक्ट अच्छा है कौन सा नहीं है। तो चलिए, तो पहला जो मैं अगर शुरुआत करते हैं वो है प्राइमर से। प्राइमर्स में मुझे कोई ख़ास प्रॉब्लम नहीं आती है। बहुत सारे प्राइमर्स हैं, मुझे सारे ही प्राइमर्स काफ़ी अच्छे लगे हैं। तो प्राइमर्स काफ़ी सारे हैं, तो प्राइमर्स में मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं आई, तो मुझे सारे ही अच्छे लगे, तो प्राइमर्स के साथ मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं हुई। नेक्स्ट जो मैं लेके आई हूँ फाउंडेशन। फाउंडेशन बहुत सारे हैं, महंगे फाउंडेशन ऑब्वियसली अच्छे होते हैं, तो मैं थोड़े से वो वाले फाउंडेशन जो अफोर्डेबल है, हंड्रेड, टू हंड्रेड, थ्री हंड्रेड की रेंज में है। पहला जो फाउंडेशन है वो है ईबा हलाल का। ईबा हलाल का जो ये फाउंडेशन है ये साढ़े तीन सौ का आपको मिलता है, थ्री फिफ्टी रुपीज़ का है, प्राइस थोड़ा ज़्यादा है। इसकी जो इसमें ये लिखते हैं ये क्रुएल्टी फ्री है, केमिकल फ्री है, मतलब इसमें केमिकल बहुत कम क्वांटिटी में होता है। दूसरा स्किन के लिए काफ़ी अच्छा है, लेकिन जब मैंने इसको अप्लाई किया था, मैंने इसका रिव्यू भी किया है, आ, ओके ओके ये फाउंडेशन लगा, मतलब अप्लाई करने में बिल्कुल भी वाटरप्रूफ नहीं है ये वाला फाउंडेशन। दूसरा साढ़े तीन सौ में बहुत अच्छे अच्छे रेंज के फाउंडेशन आते हैं जो वाटरप्रूफ होते हैं। ये मुझे बिल्कुल भी वाटरप्रूफ नहीं लगा और इस पर इसको लगाने पर कुछ ख़ास ग्लो नहीं आता है फेस के ऊपर। डेली वेयर में मतलब आप इसको लगाओगे तो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा क्योंकि लगा के फेस पे ऐसा कुछ भी नहीं लग रहा था कि मैंने फाउंडेशन अप्लाई किया है। तो ये फाउंडेशन मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। नेक्स्ट है एम एन डुअल। इस फाउंडेशन का मैंने रिव्यू किया है। इस फाउंडेशन की खासियत यह है कि इसको जब लगाते हैं तो ग्लो बहुत अच्छा आता है, लेकिन अगर आप चाहते हो आपको पसीना बहुत ज़्यादा आता है तो ये फाउंडेशन वहाँ पे फेल हो जाता है क्योंकि ये बिल्कुल भी वाटरप्रूफ नहीं है, ये बहुत जल्दी रिमूव हो जाता है। तो विंटर के लिए तो मे बी अच्छा हो सकता है, लेकिन गर्मियों के लिए समर्स में ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं होगा। तो ये फाउंडेशन इसलिए मुझे पसंद नहीं है। ऑब्वियसली रेंज हंड्रेड रुपीज़ है, ग्लो भी अच्छा आता है, लेकिन वाटरप्रूफ बिल्कुल नहीं है, बहुत जल्दी ये रिमूव हो जाता है फेस से। तो ये इसका थोड़ा सा प्रॉब्लम है। नेक्स्ट फाउंडेशन जो आया था वो है ब्लू हेवन का high coverage. High coverage foundation ये लोग कहते हैं, वाटरप्रूफ, तो मुझे ऐसा कुछ भी नहीं लगा। दूसरा इसको लगा के बिल्कुल भी ग्लो नहीं था फेस के ऊपर।
इसका बिल्कुल भी ग्लो नहीं आ रहा था। थ्री हंड्रेड की, थ्री फिफ्टी की इसकी रेंज है, तो जो कि मुझे बहुत ज़्यादा लगी, क्योंकि उस हिसाब से ये बिल्कुल भी वर्क नहीं करता है, ना ही मुझे आ, मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा ब्लू हेवन का, तो ये मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आया है। नेक्स्ट फाउंडेशन है जो कि है जॉय अल्ट्रा लुक। ये फाउंडेशन भी मतलब एटी फाइव रुपीज़ है, तो एटी फाइव रुपीज़ के हिसाब से ठीक है, लेकिन वाटरप्रूफ बिल्कुल नहीं है, ग्लो उतना अच्छा नहीं आता। अगर आप हंड्रेड के रेंज में फाउंडेशन की बात करो तो आप लैक्मे का फाउंडेशन ट्राई करें, वो फाउंडेशन बहुत अच्छा है। जो लैक्मे का वन ट्वेंटी की रेंज में आता है उसका ग्लो बिल्कुल गज़ब का ग्लो आता है और बहुत अच्छा ग्लो आता है उस फाउंडेशन का। वो फाउंडेशन मुझे काफ़ी पसंद है इन सारे फाउंडेशन से। नेक्स्ट फाउंडेशन है जो कि है एलेटीन का लास्टिंग ग्लो फाउंडेशन। ये भी मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा, हंड्रेड की ही रेंज में है ये भी, ये भी मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। कवरेज ओके, कवरेज तो बहुत मिनिमम है इसकी। दूसरा फाउंडेशन लगा के जो एक ग्लो आना चाहिए वो बिल्कुल भी नहीं आते इस फाउंडेशंस में, जो भी मैं आपको बता रही हूँ, इसलिए मुझे ये फाउंडेशन बिल्कुल भी पसंद नहीं है। ये एलेटिन का फाउंडेशन है जो कि मुझे पसंद नहीं आया। लैक्मे का ये एक और फाउंडेशन है, जो दूसरा फाउंडेशन जिसकी रेंज I think दो सौ ढाई सौ रुपये है इसकी रेंज, प्राइस मुझे अच्छे से नहीं पता। तो ये है इनविजिबल फिनिश फाउंडेशन। तो ये फाउंडेशन लगा के भी मुझे कुछ ख़ास नहीं लगा, मतलब ओके ओके फाउंडेशन है जिस जिस हिसाब से इसका प्राइस है, तो मुझे उतना ख़ास नहीं लगा। इसका जो हंड्रेड एंड ट्वेंटी वाला फाउंडेशन है उसका ग्लो ज़्यादा अच्छा लगता है बजाय इस फाउंडेशन के, तो मुझे वो वाला फाउंडेशन ज़्यादा पसंद आया इस फाउंडेशन से। तो लैक्मे का मुझे ये वाला फाउंडेशन उतना अच्छा नहीं लगा। अब नेक्स्ट बात आती है जो कि है कॉम्पैक्ट पाउडर की। कॉम्पैक्ट पाउडर में मैं बात करूँ तो मेबेलिन फिटमी का ये जो कॉम्पैक्ट पाउडर है ये मुझे ओके ओके ही लगा। कॉम्पैक्ट पाउडर जो अच्छी क्वालिटी के होते हैं उनकी खासियत ये होती है कि वो बहुत जल्दी फिंगर्स पे आते हैं। आप देख सकते हो कितना कम ये फिंगर पर आ रहा है, तो ये बहुत अच्छे से सेट नहीं करते हैं फाउंडेशन को। तो ये वाले जो कॉम्पैक्ट पाउडर होते हैं ये बिल्कुल अच्छे से वर्क नहीं करेंगे आपके फेस पे। तो मेबेलिन का मुझे ये वाला ओके ओके है, उतना पसंद नहीं आया। दूसरा है ये कॉम्पैक्ट पाउडर एलेटीन का, ये भी मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा, इसका भी वही प्रॉब्लम है, बिल्कुल भी आप देख सकते हो हैंड पे बहुत कम आता है। तो ये आ, जो भी आप फाउंडेशन यूज़ कर रहे हो उसको अच्छे से सेट नहीं करेगा। तो ये जो भी आप फाउंडेशन यूज़ करोगे उसको वो बिल्कुल भी अच्छे से सेट नहीं करेगा। तो ये वाला मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आया। नेक्स्ट है लैक्मे का फाउंड कॉम्पैक्ट पाउडर, ये भी मुझे उतना अच्छा नहीं लगा, ओके ओके है, मतलब ये भी इतना सा ही आता है।
तो ये वाले जो इस टाइप के होते हैं, ये ठीक ठीक कवरेज, ज़्यादा कवरेज नहीं देते हैं ये वाले कॉम्पैक्ट पाउडर, बिल्कुल मीडियम सा ही देंगे कवरेज, तो बहुत अच्छी कवरेज नहीं देते हैं ये। नेक्स्ट है जो कि है ब्लू हेवन का ही है ये भी। तो नेक्स्ट है ये ब्लू हेवन का, तो ये भी मुझे कुछ ख़ास नहीं लगा क्योंकि इसका भी ऐसे ही कवरेज आता है, मतलब बहुत कम कवरेज देते हैं ये वाले कॉम्पैक्ट पाउडर, इसलिए ये मुझे बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते हैं, बहुत कम यूज़ करती हूँ मैं इनको। नेक्स्ट
तो ये ईबा हलाल का कॉम्पैक्ट पाउडर है एन वाई बे का, ये भी मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। ये एक्चुअली मैंने दिखाना, मैं दिखाना भूल गई थी, इसलिए मैंने इसको अलग से रिकॉर्ड किया है। तो ये भी मुझे पसंद नहीं आए।
नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ तो वो है लिपस्टिक की। लिपस्टिक तो बहुत सारी रेंज है लिपस्टिक की, तो मैं मतलब मेन मेन लिपस्टिक ही लेके आई हूँ। वैसे तो बहुत सारी है, मोस्टली तो मुझे अच्छी लगती है, कुछ कुछ हैं जो मुझे नहीं पसंद। अब देखो ये वाली लिपस्टिक है लॉरियल की, काफ़ी हाई फाइव ब्रांड है लॉरियल, लेकिन इनका जो फार्मूला है वो मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। 800 इसका प्राइस है जो कि काफ़ी ज़्यादा है। दूसरा जो फार्मूला इन्होंने बनाया है वो बिल्कुल अजीब सा है, स्टिकी फार्मूला है। अगर आप मैट लिस्ट मैट लिपस्टिक पसंद कर रहे हो तो आप इस टाइप का ही लुक पसंद करोगे जो बिल्कुल प्रॉपर मैट लुक दे। वो ऐसा इस लिपस्टिक में बिल्कुल भी नहीं आता। इसको लगा के बिल्कुल एक तो स्टिकी होते हैं लिप्स काफ़ी, दूसरा क्या कहते हैं बहुत प्रॉपर मैट लुक नहीं देता, हल्का सा शाइन रहता है लिप्स के ऊपर और ऐसा लगता है जैसे गोंद सा लगा लिया हो लिप्स के ऊपर। तो ये फार्मूला मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा, तो मैं सजेस्ट नहीं करूँगी कि आप इसको ट्राई करें। आप शॉप पे जाके एक बार ट्राई कर सकते हो, लेकिन परचेस ना ही परचेस करने से पहले आप इसको एक बार टेस्ट कर लें, उसके बाद ही अगर आपको फार्मूला समझ आता है तो आप ले सकते हो, अदरवाइज़ मुझे ये बिल्कुल भी पसंद नहीं है। ऐसा ही सेम फार्मूला मेबेलिन का है सुपर स्टे, इसका फार्मूला भी मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा, वही सेम स्टिकी फार्मूला है। लॉन्ग लास्टिंग ये पूरी रहती है पूरे दिन, लेकिन फार्मूला इतना स्टिकी है कि लिप्स के ऊपर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, बिल्कुल मैट लुक नहीं देता है, हल्का सा शाइन रहता है लिप्स के ऊपर, जो कि मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है। तो इन दोनों का फार्मूला मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा। इसका भी प्राइस सिक्स फिफ्टी के आसपास है, जो कि ज़्यादा है, लेकिन उस हिसाब से इन लोगों ने क्वालिटी नहीं दी है, जो कि मुझे पसंद नहीं आई। नेक्स्ट है नेक्स्ट लिपस्टिक की है, लिपस्टिक है जो कि है ये लैक्मे की एब्सोल्यूट। ये लिपस्टिक भी मुझे बिल्कुल अच्छी नहीं लगी क्योंकि इसका फार्मूला बहुत लाइट वेट है, मतलब लाइट वेट का मतलब लिप्स पर तो बहुत कंफर्टेबल है, लॉन्ग लास्टिंग है, लेकिन जो लाइटर शेड हैं इसके, डार्क मैंने ट्राई नहीं की, जो लाइटर शेड है वो जब आप तीन चार बार लगा लोगे, तीन चार कोट, उसके बाद जाके वो कलर दिखता है। ये इसके साथ थोड़ा सा प्रॉब्लम है, इजीली कोई कलर दिखता नहीं है। स्पेशली ये जो कलर है मेरे पास है नेचुरल न्यूड ट्वेल्व नंबर, ये बहुत फेयर स्किन जिसकी होगी उसके ऊपर थोड़ा बहुत दिखता है, अदरवाइज़ ये दिखता ही नहीं है। आप चार कोट लगा लो, पांच कोट लगा लो, ये दिखता ही नहीं है कलर। तो ये थोड़ी सी इसकी प्रॉब्लम है। अगर आप सेवन सिक्स हंड्रेड पे कर रहे हो इसका जो प्राइस है, तो ऑब्वियसली आप चाहोगे कि वन टाइम में ही पिगमेंटेशन आ जाए जो भी आप लगा रहे हो। ऐसा कुछ नहीं होता है इस लिपस्टिक के साथ, इसीलिए मुझे ये लिपस्टिक बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी। आईलाइनर्स मोस्टली सारे ही अच्छे हैं जितने भी हैं, मेबेलिन, नाइका और मेबेलिन हो गया आपका, स्विस ब्यूटी का जेल आईलाइनर हो गया, मोस्टली सारे बहुत अच्छे हैं। लेकिन एक मैं म्यूज़िक फ्लावर का बताना चाहूँगी। म्यूज़िक फ्लावर का जो आईलाइनर है, एक तो ये बहुत जल्दी ड्राई हो जाता है, दूसरा ओके ओके है, ये उतना अच्छा मैट वाला लुक नहीं देता है जो बाकी के लाइनर्स देते हैं। जैसे स्विस ब्यूटी है, अफोर्डेबल प्राइस है, अंडर टू हंड्रेड में इतना अच्छा चलता है वो। मुझे यूज़ करते करते उसे दो ढाई साल हो गए, बहुत अच्छा चलता है और प्रॉपर मैट लुक देता है, विद ब्रश आता है। ब्रश जो उसका दिया गया है वो भी इतना अच्छा है कि आप इजीली जेल वाला आईलाइनर, जेल आईलाइनर जो विंग्ड आईलाइनर होता है वो आसानी से लगा सकते हो, इतना अच्छा ब्रश है। इसके साथ ब्रश बिल्कुल भी अच्छा नहीं होता, ऊपर से क्वालिटी मुझे इसकी अच्छी नहीं लगी। मिस रोज़ का जेल लाइनर बहुत अच्छा है, आ, आपका और भी बहुत सारे लाइनर्स है, लॉरियल हो गया, मेबेलिन हो गया, इन सब के जेल वाले जो आई लाइनर्स है वो बहुत अच्छे हैं। तो ये मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा। तो ये था। वैसे तो हाइलाइटर्स बहुत से लोग मुझसे पूछ रहे थे हाइलाइटर। हाइलाइटर अगर आप चाहते हो ट्राई करना तो स्विस ब्यूटी का ट्राई करें। स्विस ब्यूटी के हाइलाइटर बहुत अच्छे होते हैं, कोई चंकी पार्टिकल्स नहीं होता उसके अंदर, बहुत बिल्कुल ऐसी ही शाइन आएगी। आप देख सकते हो ये स्विस ब्यूटी का ये हाइलाइटर मैंने यूज़ किया, बिल्कुल ऐसी शाइन आएगी, कोई पार्टिकल्स नहीं दिखेगा। अगर आप पास से कोई आपसे बात भी कर रहा है तो बिल्कुल भी पार्टिकल्स नहीं दिखेगा। आप खुद ट्राई करके देखिए। इसके जो हाइलाइटर्स होते हैं वो बहुत अच्छे होते हैं। दूसरा अफोर्डेबल प्राइस होता है इनका, हर कोई इसको ले सकता है। तो हाइलाइटर्स में मुझे स्विस ब्यूटी के बेस्ट लगते हैं। इन कलर का हाइलाइटर जो ब्रिक्स वाला आता है, अभी है नहीं मेरे पास, जो ब्रिक्स वाला हाइलाइटर आता है वो उसका अच्छा है। एक और उसमें हाइलाइटर आता है, आपको स्क्रीन पे दिख रहा होगा, वो हाइलाइटर बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, उसमें चंकी पार्टिकल्स बिल्कुल साफ-साफ दिखते हैं। तो ये हाइलाइटर ना ही ट्राई करें, क्योंकि मैंने ये शॉप पे ट्राई किया था तो ये मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा था, तो ये हाइलाइटर मुझे बिल्कुल पसंद नहीं आया।
तो ये था इन प्रोडक्ट्स पर, और भी बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं और वीडियोस मैं इस पे बनाऊंगी कि कौन से प्रोडक्ट अच्छे नहीं हैं और कौन से प्रोडक्ट अच्छे हैं। लिपस्टिक्स में बहुत सारी रेंज है तो वो सारा एक वीडियो में कवर नहीं हो सकता, तो मेन मेन मैंने बता दी कि जो मुझे बिल्कुल अच्छी नहीं लग रही थी तो मैंने उन्हीं लिपस्टिक का आपको बता दिया। I hope आपको आज की ये वीडियो और ये इंफॉर्मेशन काफ़ी अच्छी लगे, और अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और इसे सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तब फिर मिलती हूँ next time. Bye bye, take care.